अस्सलाम वालेकुम, welcome to Engineering Review। इस वक्त हम Pakistan Cables में मौजूद हैं और हमारे साथ Pakistan Cables के नेशनल सेल्स और न्यू Business वेंचर्स के मैनेजर, जनरल मैनेजर मैं रादर मैं कहूँ, सलमान ताहिर साहब हमारे साथ हैं। सलमान साहब के साथ आज गुफ्तगू करने से हमें दो फ़ायदे होंगे। एक फ़ायदा तो ये होगा कि सेल्स और जो Business वेंचर्स होते हैं उसको देखते ही पता चलता है कि सलमान साहब एक ऐसी पर्सनालिटी है जिनसे बात करके हमें Pakistan के अंदर इस वक्त जो इकोनॉमिक सिनेरियो है और उसमें क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसकी एक क्लियर पिक्चर नज़र आ जाती है। दूसरा ये कि जब न्यू वेंचर्स की बात कर रहे होते हैं तो ये भी बड़ी Intresting फील्ड है और इसमें Pakistan जैसी सोसाइटी में और Pakistan जैसी इकोनॉमी में नए वेंचर्स क्रिएट करना, नए आइडियाज़ लेके आना हर किसी के बस की बात नहीं है। हम जानते हैं कि Pakistan की इकोनॉमी एक बड़े अरसे से काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ का शिकार है और इस सारे सिनेरियो में सलमान साहब कैसे कर रहे होंगे अपना काम, ये इनसे सुनेंगे और साथ साथ हमारी ये कोशिश होगी कि हम सलमान साहब के साथ बैठ के Pakistan के Business सिनेरियो को बेहतर बनाने के लिए कुछ नए आइडियाज़ भी ज़रूर सुनना चाहेंगे और I hope इनके पास होंगे। Thank you so much Salman साहब, आपने टाइम दिया।
जी, thank you so much, बहुत शुक्रिया।
सेल्स वो कहते हैं ना कि एक ऐसा इंडिकेटर है Business में कि जिसको देख के पता चल सकता है कि कंपनी जो है उसकी फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है, और इसका मतलब है कि जो इंडिकेटर है वो तो सीधा सीधा <laughs> आपके आपके साथ है। वैसे जनरली एक बड़े अरसे से हम काफ़ी डिफ़िकल्टी में है इकॉनमी के हवाले से और Pakistan के अंदर कंटिन्यूसली ऐसी ख़बरें आ रही होती हैं कि बहुत सारी ऐसी कंपनीज़ जो बड़े अरसे से काम कर रही थी उनकी तरफ से भी हमें ऐसे इंडिकेशंस आए कि काफ़ी मुश्किल का शिकार हैं और काफ़ी काफ़ी हमें लॉसेस भी नज़र आए। और अब मैं तो जिससे भी बात करता हूँ कोई ऑप्टिमिज़म जो है वो बहुत ही कम नज़र आता है, ज़्यादातर पेसिमिज़म है। ठीक है, इस सारी सूरत हाल में Pakistan Cables according to my reports अभी भी ऐसी कंपनी है जहां कहीं ना कहीं पॉजिटिव इंडिकेटर्स नज़र आते हैं, ख़बरें आती हैं, नए वेंचर्स की खबरें आती हैं। तो ज़रा सा हमारे साथ शेयर करें ना कि ऐसी सिचुएशन में अब आपके सामने क्या सिनेरियो है।
Ji, thank you so much इस अपॉर्चुनिटी के लिए। uh, सबसे पहले तो uh, जिस तरह आप बता रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। इस वक्त अगर ख़बरों पे जाएं तो आपको हर तरफ एक पेसिमिज्म नज़र आएगा, एक नेगेटिविटी नज़र आएगी और स्पेशली अगर हम उसको फोकस कर लें Engineering इंडस्ट्री के अंदर, तो ये पेसिमिज्म आपको मैनी फोल्ड्स बढ़ता हुआ नज़र आएगा as opposed to other industries। Obviously उसके अपने रीजंस हैं। The country has been through a tough time। एक हमारा जो पिछले दो ढाई साल का एक वक्त था, उसमें हमें फिस्कल टाइटनिंग करनी पड़ी और ज़ाहिर है और काफ़ी डिफरेंट पॉलिसी मेजर्स हमें लेने पड़े। तो उसकी वजह से ये हुआ नेचुरली कि जो Construction इंडस्ट्री है, Engineering इंडस्ट्री है, उसमें डिमांड कर्टेल हो गई। तो जब डिमांड कर्टेल होगी तो ऑब्वियसली जो सप्लायर्स हैं या मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनके लिए Business जो है वो टफ होता जाएगा। uh, लेकिन ये जो नेगेटिव टाइम होता है या जो मुश्किल वक्त होता है, ये हमेशा एक अपॉर्चुनिटी होती है एक तरह से रिकलेक्ट करने के लिए ऑर्गेनाइजेशंस के लिए कि वो बैठें, सोचें, रिकलेक्ट करें, अपने आप को मज़ीद बेहतर बनाएं। बहुत सारी जो इनएफिशिएंसीज हमारे अंदर बिल्ड हो जाती हैं over a period of time, उसको एनालाइज करें, उसको आहिस्ता आहिस्ता उसकी इम्प्रूवमेंट की तरफ काम करें। So what I say is, हमेशा हमें ये बिलीव करना चाहिए कि जो मुश्किल वक्त है वो एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज होता है और मुश्किल वक्त में जो आप काम करते हैं, यानी मुश्किल सालों में जो आप काम करते हैं, उसका बेनिफिट आपको फिर अच्छे वक्त में मिलता है। So talking about Pakistan Cables, अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसी मुश्किल वक्त में अपना नया प्रोजेक्ट नूरियाबाद में uh, लगाया, जो कि एक बहुत बड़ी कैपिटल इन्वेस्टमेंट थी। मोर देन फोर्टी एकर्स के ऊपर एक नया प्लांट लगाना state of the art technology के साथ, uh, इस टाइम फ्रेम के अंदर जब इंटरेस्ट रेट्स बहुत हाई हैं, डिमांड मार्केट में कर्टेल्ड है, so it was a big challenge for us। लेकिन उस चैलेंज के साथ हमने अप, अपने आप को अल्हम्दुलिल्लाह we prepared ourselves to make use of this investment in future, जबकि सूरत हाल बेहतर होगी।
अच्छा, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि आपने पूरी इंडस्ट्री आपके सामने है, डिमांड कर्टेल हो रही है continuously, and you know I don't know कि फ्यूचर क्या होगा, किस तरह होगा, बट स्टिल उसके बावजूद एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना, इतना बड़ा स्टार्ट करना, उसमें इतनी कैपिटल इन्वेस्टमेंट डालना, इसका मतलब है कुछ तो है ना कोई ऐसी राज की बात कि you know कि जब तक हमारा प्रोजेक्ट मैच्योर होके आ जाएगा एक सर्टेन टाइम तक, then situation बेहतर होगी। और आपके जहन में क्या था कि अगर यहाँ सिचुएशन नहीं होगी तो you are looking something for कोई और एरियाज Pakistan से बाहर निकलने की, मतलब कुछ तो होगा। ये राज की बात हमारे साथ शेयर करें कि ये कैसे हुआ।
ये देखिए, सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह Pakistan Cables जिस ग्रुप का हिस्सा है, अमीर सुल्तान चिनॉय ग्रुप, डिफरेंट Engineering इंडस्ट्री के अंदर आप देखें, एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट इस ग्रुप ने किया हुआ है इंडस्ट्रियलाइजेशन में, एक बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट बेस जनरेट की हुई है और लोकलाइजेशन पे हम बिलीव करते हैं। सो, एक तो ऑब्वियसली ये ग्रुप की फ़िलासफ़ी है to invest in Pakistan and we always stay optimistic about Pakistan, क्योंकि हम ये बिलीव करते हैं कि Pakistan में अभी इम्प्रूवमेंट की बहुत ज़्यादा गुंजाइश है। When we travel to other countries, अगर आप मिडल ईस्ट में चले जाएं, यूरोप में चले जाएं या वेस्टर्न कंट्रीज़ में चले जाएं, इवन uh, अगर आप एशियन कंट्रीज़ में चले जाएं, uh, जो रीजनल आपके कंट्रीज़ uh, हैं, तो हम अपने आप को देखते हैं कि अभी बहुत सा ऐसा सफ़र है जो हमें मुकम्मल करना है एज अ नेशन। अभी हमें बहुत सी डेवलपमेंट Pakistan में करनी है। तो ये अपॉर्चुनिटी बिल्ड करती है उन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, उन इन्वेस्टर्स के लिए जो बिलीव करते हैं Pakistan के फ्यूचर में और जो इन्वेस्ट करने को तैयार हैं इस मुश्किल वक्त में कि जब वो सिचुएशन इम्प्रूव होगी इंशाअल्लाह ताला, जब वो डेवलपमेंट का वक्त आएगा तो we would be ready. तो एक तो ये सोच है हमारी। दूसरा, जैसे आपने भी जिक्र किया कि ऑब्वियसली Pakistan से बाहर एक बहुत बड़ी मार्केट है जो एक्सपोर्ट्स की मार्केट है। सो, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बीइंग Pakistan Cables सिग्निफिकेंटली पिछले पाँच सालों में बहुत एफर्ट किया एक्सपोर्ट मार्केट्स को डेवलप करने का। African markets, Middle Eastern markets, even as far as the Caribbean markets हम लोग गए अल्हम्दुलिल्लाह। और हमने ये देखा कि जब यहाँ पे Pakistan में एक डोमेस्टिक डिमांड कर्टेल होती है तो हम एक्सपोर्ट्स में वो वॉल्यूम्स रियलाइज़ कर सकते हैं और एज अ रिजल्ट इकोनॉमी के लिए फॉरेन एक्सचेंज बन कर सकते हैं।
अच्छा, अब जो नूरियाबाद है, अब उसका प्रोडक्शन शुरू हो गया, राइट? मैं अपने नए व्यूअर्स के लिए ज़रूर चाहूँगा कि बहुत ही ब्रीफली हमारे साथ शेयर करें कि वहाँ पे क्या क्या बन रहा है, तो आ, पता चले कि उसको हम दूसरी चीज़ों के साथ कैसे रिलेट कर सकते
ठीक है, बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल था बेसिकली। देखें, नूरियाबाद में हम जो हमारे कोर प्रोडक्ट्स हैं, जिसमें मीडियम वोल्टेज केबल्स हैं, लो वोल्टेज केबल्स हैं, जो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन में इस्तेमाल होती हैं, फिर बिल्डिंग्स में यूज़ होती हैं, हॉस्पिटल्स में यूज़ होती हैं, इंडस्ट्रियल Projects में यूज़ होती हैं, हम उसके लिए जो top of the line equipment थी, हम वो इक्विपमेंट लेकर आए हैं। मोस्टली जैसे मैं आपको एक केस इन पॉइंट बताता हूँ, हम सी सी we line हम लेकर आए जो कि जर्मन टेक्नोलॉजी है और इससे पहले कोई जर्मन या यूरोपियन टेक्नोलॉजी Pakistan में नहीं थी। सो हम वो लेकर आए, उसकी वजह से हमें ये फ़ायदा हो रहा है कि जो हमारा आउटपुट है इस प्रोडक्ट में वो काफ़ी हद तक बढ़ गया। और ऐसी केबल्स जो कि Pakistan में पहले नहीं बन रही थी, यानी कि up to sixty nine K V अब हम मीडियम वोल्टेज केबल्स बना सकते हैं। तो एक तरह से इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन भी हो गया, लोकलाइजेशन हो गया और एक्सपोर्ट के लिए भी हमारे नए एवेन्यूज ओपन हो गए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ट्रांसमिशन लाइन कंडक्टर्स हैं, फिर हमने एक आ, अपनी जो रॉ मटेरियल की बेस है अपने आप को वर्टिकली इंटीग्रेट किया। हमने नया कॉपर रॉड प्लांट वहाँ पे लगाया, एल्यूमिनियम रॉड प्लांट लगाया, एलॉय के ऊपर हम काम कर रहे हैं। सो, बहुत सारा जो रॉ मटेरियल है जो कि पी वी सी यूज़ होता है केबल्स में, उसके लिए हमने एक नया state of the art European plant लगाया। सो, उससे हमें ये फ़ायदा हुआ कि अगेन एक तो ये रॉ मटेरियल है उसमें भी लोकलाइजेशन हो गई, जो फॉरेक्स हम पहले बाहर दे रहे थे वो फॉरेक्स हमारा कंजर्व हो गया। दूसरा हमें भी अपनी कॉस्ट बेस को इम्प्रूव करने में फ़ायदा हुआ। सो, इसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत सारा अपना प्रोडक्ट पोर्टफोलियो भी डाइवर्सिफाई कर लिया।
ये बड़ा ज़बरदस्त है लोकलाइजेशन और मेड इन Pakistan या मेक इन Pakistan जो है, ये तो बहुत सारे लोगों का ड्रीम है और सेवेंटी फाइव ईयर्स से है। लेकिन मैं इसमें से एक चीज़ मेरे जहन में ज़रूर आ रही है कि मैं आपसे समझना चाहूँ कि ये पूरा पावर सेक्टर है और क्लाइमेट चेंज के बैकड्रॉप में एक बड़ा टारगेट ये है कि हमारी लोकलाइजेशन में भी जो प्रोडक्ट हो वो आपके रिन्यूएबल्स और क्लाइमेट फ्रेंडली हो और उन टेक्नोलॉजीज़ उन Projects में जाके फिक्स हो जो आपके क्लाइमेट को कुछ बेहतर बनाए। इस सिलसिले इस सिलसिले में ये सारे चीज़ें कहाँ जाके फिक्स करती?
देखें, इसमें अगर हम स्पेसिफिकली प्रोडक्ट्स की बात करें, पहले तो ये कि हम बहुत सारे सस्टेनेबिलिटी इनिशिएटिव्स नूरियाबाद में भी ले रहे हैं और हमारी जो साइट फैक्ट्री है वहाँ पे भी हमने बहुत से इनिशिएटिव्स लिए। तो वो एक बहुत लंबी डिबेट है कि हमने क्या क्या इनिशिएटिव सस्टेनेबिलिटी के लिए।
कुछ बहुत मैं जानता हूँ आप उस लिहाज से, इसलिए मैंने इसको रिलेट किया कि Pakistan cables already climate change के बहुत सारे इनिशिएटिव्स में इन्वॉल्व है ज़ाहिर है, तो उनका सारे प्रोजेक्ट जो है they must be focused on on those things.
तो अगर हम प्रोडक्ट के एंगल से बात करें तो मैं दो प्रोडक्ट्स यहाँ पे शोकेस करना चाहूँगा। एक तो आ, हमने इस सब ने देखा कि सोलराइजेशन जो है Pakistan में बहुत तेज़ी से आ, फैली, तो डोमेस्टिक में भी, इंडस्ट्री में भी और कमर्शियल में भी सोलर Projects लोगों ने नेचुरली जो आ, हमारी इलेक्ट्रिसिटी है वो एक्सपेंसिव होती जा रही है डे बाय डे, तो लोगों ने अपनी कॉस्ट बेस को इम्प्रूव करने के लिए फ्यूल एंड पावर की मद में सोलराइजेशन के बहुत से Projects किए। तो उस वक्त जब ये रोल आउट इसका शुरू हुआ तो सोलर पैनल्स, इन्वर्टर्स और केबल्स जो कि इसकी मेजर कॉस्ट कंपोनेंट होती है, ये सब Pakistan में इंपोर्ट हो रही थी और मोस्टली चाइना से आ रही थी। तो हमने उस वक्त ये डिसाइड किया कि हम नूरियाबाद में एक तो कैपेसिटीज़ डेवलप करें और state of the art equipment हमने वहाँ पर लगाया, जो कि स्पेसिफिकली सोलर की केबल्स, डी सी केबल्स बनाने के लिए था। फिर हमने टी यू वी से टाइप टेस्ट करवाया, टी यू वी राइनलैंड से, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त we are the only company in Pakistan जिसके पास वो है, जिसने हमें अलाउ किया कि हम सोलर केबल ना सिर्फ Pakistan के लिए बनाएं बट ऑल्सो एक्सपोर्ट करें टू इंटरनेशनल मार्केट्स। तो एक रिन्यूएबल से रिलेटेड प्रोडक्ट हमारा ये था। दूसरा, एक पिछले पाँच साल से हम काफ़ी ज़्यादा एफर्ट कर रहे हैं और हमने ये प्रोडक्ट डेवलप किया जो कि ट्रांसमिशन लाइंस के लिए है। पावर एंड ग्रिड का हम सब जानते हैं कि क्या इशू है, इनएफिशिएंसीज का इशू है जिसकी वजह से लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं और जो पावर हम जनरेट करते हैं वो पावर हमारी ट्रांसमिशन के दौरान सारी ज़ाया हो जाती है। तो उसके लिए हमने A triple C conductor C T C global U S A की एक कंपनी है, उसके साथ हमने टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप करके Pakistan में ना सिर्फ उसको लॉन्च किया बल्कि लोकलाइज भी किया। तो now we are able to produce that conductor in Pakistan, जो कि हमारी यूटिलिटी सेगमेंट में के इलेक्ट्रिक, एन टी डी सी और जितने भी हमारे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं वहाँ पे ये यूज़ होता है। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसके सक्सेसफुल तीन Projects भी किए और इस कंडक्टर की खसूसियत यह है कि ये लाइन लॉसेस में up to thirty percent reduction देता है। सो, ये सब कुछ प्रोडक्ट साइड पे हमने।
Pakistan के Pakistan के टोटल पावर लॉसेस जो हैं वो वैसे बावजूद इसके कि हमारे पास डेटा जो है वो उसकी क्रेडिबिलिटी का बड़ा इशू होता है, तीस पैंतीस के आसपास जो है ना वो हमेशा वो वेरी कर रहा होता है। अच्छा, अगर अब, अब वेंचर्स की बात आई और आपने नेशनल मार्केट को भी देखा कि आगे चल के हमारी इकोनॉमी बेहतर हो जाएगी, हमारी Construction इंडस्ट्री बेहतर हो जाएगी, अब तो I am F deal वगैरह व्हाटएवर, और इंटरेस्ट रेट्स भी आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहे हैं, तो ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए बेहतर हो जाएगी, और साथ एक्सपर्ट्स एक्सपोर्ट्स का भी है। सऊदीज़ के साथ आपने जो रिसेंट वो किया, अग्रीमेंट किया, ज्वाइन हैंड किया, वो भी पूरे पावर सेक्टर को वो कहता है, तो उसका बड़ा टारगेट क्या? क्योंकि बहुत सारे लोग मैं देख रहा हूँ यहाँ पे Pakistan के अंदर जो Pakistan को तो फोकस कर ही रहे हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हमारे जो आसपास ख़ास तौर पे मिडिल ईस्टर्न रीजन में बड़े पैमाने पे एक पोटेंशियल है, उसको भी फोकस कर रहे हैं। उसमें भी आपका कोई अलग इनिशिएटिव है या दिस ये जो सऊदीज़ के साथ आपका अग्रीमेंट है that's part of that पूरे इनिशिएटिव?
देखें, ये आ, Pakistan Cables की अल्हम्दुलिल्लाह एक हेरिटेज है कि हम हमेशा से फॉरेन एफिलिएशंस के साथ हमने ग्रो किया। लाइक like, सबसे पहले when we were founded उस वक्त हम B I C C U K के साथ आ, हमारी एसोसिएशन थी, इक्विटी पार्टनरशिप थी और we were born as a B I C C company.
उस वक्त B I C C U K जो है वो दुनिया की टॉप केबल मैन्युफैक्चरर कंपनी थी। उसके बाद हमने जनरल केबल यू एस ए के साथ इक्विटी पार्टनरशिप की, ये टू थाउजेंड टेन की मैं बात कर रहा हूँ, और उनके साथ हमने एक बड़ी अच्छी टेक्नोलॉजी लीडरशिप एंजॉय की Pakistan के अंदर। फिर जैसे मैंने भी पहले जिक्र किया, C T C global U S A के साथ हमने टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप की for A triple C conductors. इसी फ़िलासफ़ी को और इसी स्ट्रैटेजी को लेके आगे चलते हुए आ, अभी हमने एम ओ you sign किया अल्हम्दुलिल्लाह बहरा इलेक्ट्रिक सऊदी अरेबिया के साथ, और उसके पीछे भी विजन यही है कि हम एक दूसरे से सीखें, टेक्नोलॉजी के बारे में सीखें, रॉ मटेरियल सोर्सिंग के बारे में सीखें और कैसे हम कोलैबोरेट कर सकते हैं to bring in business for Pakistan and also for Saudi Arabia. So हमारी एम जो है वो इंशाल्लाह एक्सपोर्ट मार्केट्स भी हैं, इंटरनल एफिशिएंसीज भी हैं, रॉ मटेरियल सप्लायर्स के साथ पार्टनरशिप्स भी हैं। तो ये एक बड़ा मल्टी फैसेटेड एम ओ यू है और इसकी डिटेल्स इंशाल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता हम और भी ज़्यादा आपके सामने आती जाएंगी इंशाल्लाह।
हमारे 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 सामने नहीं।
It is a promising start for us.
अच्छा, okay. मैं सोच रहा था कि आपने बड़े अरसे से ये जो पूरा जो सिनेरियो है इसको एक स्मार्टली एक सामने रख के और आगे आपने मूव किया है। माजी में भी जो Pakistan Cables के साथ मेरे इंटरेक्शंस हैं मीडिया के हवाले से, उससे जनरली इम्प्रेशन ये है कि Pakistan Cables एक ऐसी कंपनी है मतलब जिनको रोकना नहीं आता, रास्ते निकालने आते हैं, that's great. पर Pakistan में बहुत सारे लोगों को मैं सुनता हूँ, बहुत सारे इंडस्ट्री के लोगों को, एंटरप्रेन्योर्स को, वो कहते हैं कि यार अगर लोकली कुछ बनाए, हम फैक्ट्री लगाते हैं या कोई वेंचर स्टार्ट करते हैं तो हमें तो ये ब्यूरोक्रेसी और हुकूमतें और बहुत सारी जगहों पे आगे ही नहीं बढ़ने देती। तो आपके पास वो क्या राज है कि माशाल्लाह नूरियाबाद वाला प्रोजेक्ट आपने स्टार्ट किया, अब आपने सऊदी कोलाबोरेशंस और आगे भी एक पूरा सफ़र है। राज बताइए कि <laughs> राज क्या है लोग, या ये बहाना होता है लोगों के पास, क्योंकि जब आप लोकली चीज़ बनाते हैं तो लोकली चीज़ बना भी ली, उनको बेचना भी बड़ा वो होता है। लोग कहते हैं जी पाकिस्तानी बनी हुई है, और हमारी सोसाइटी में आपको पता है कि एक ये ख्याल है कि ये इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्या बात है, ज़बरदस्त होगी। कैसे करते हैं?
देखें, इसमें for a company which is seventy years old, अल्हम्दुलिल्लाह सात दहाइयाँ हो गई हैं Pakistan Cables को, और जिस वक्त uh, ये इंडस्ट्रियलाइजेशन, जब ये Pakistan Cables बनी थी, उस वक्त भी यही सोच ज़हन में थी ना कि इस क्या एक प्रोग्रेस होगी, और उस वक्त भी ये स्टेप लेना, इंडस्ट्री के अंदर आना वाज अ बोल्ड स्टेप। तो मैं पहले तो ये चीज़ एक्नॉलेज करता हूँ कि Pakistan में जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं, वो एक बहुत सर्विस कर रहे हैं नेशन को और एक बहुत बड़ी हिम्मत की बात है Pakistan में Business करना, कीपिंग इन व्यू ये जो सारे हमारे साथ एक नेगेटिविटीज़ एसोसिएटेड रहती हैं। लेकिन अगेन अपनी पहली बात से ही लिंक करते हुए, पोटेंशियल Pakistan में हमने अभी तक रियलाइज़ ही नहीं किया, ठीक है, हम तसव्वुर ही नहीं कर सकते कि कितना पोटेंशियल इस कंट्री में अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। सो, उसी पोटेंशियल को देखते हुए Pakistan के फ्यूचर के लिए इंडस्ट्रियलिस्ट इन्वेस्ट करते हैं Pakistan में, और Pakistan Cables का भी जो एक इन्वेस्टमेंट का साइकिल रहा है वो इसी सोच के साथ रहा है कि हम Pakistan के फ्यूचर में इन्वेस्ट करते हैं।
सही बात।
दूसरा ये कि
लेकिन डिफ़िकल्टीज तो होती है ना, मतलब मिसाल मैं कह रहा हूँ कि जिस तरीके से बहुत सारे लोग कहते हैं, अब ये राज की बात तो नहीं रही ना कि जी आप जिस स्टेप पे जाते हैं तो आप कहते हैं कि यार अभी तो रुक गए आप, तो ब्रेक लग गई, ब्यूरोक्रेसी या what ever. मैं कोई ब्यूरोक्रेट ब्यूरोक्रेट्स के ख़िलाफ़ नहीं हूँ <laughs> लेकिन it's pretty difficult.
So ease of doing business की आप बात कर रहे हैं, जनरली Pakistan इतना अच्छा रेट नहीं करता ease of doing business में। हम कोई भी इंटरनेशनल स्टेटिस्टिक्स उठा के देख लें, which is a fact and reality. But having said that, इसी एनवायरनमेंट में हमें काम करना पड़ता है। You need to have tougher tough skin, आपको मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ता है, आपको कमिटमेंट के साथ काम करना पड़ता है, तभी जाके आप आगे निकलते हैं। अब Pakistan के अंदर ही अगर हम देखें, हम बहुत अच्छे काम करने वाली इंडस्ट्रीज़ को भी देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह we are also one of the renowned manufacturers in Pakistan. So इन सारी चीज़ों से गुजरना पड़ता है, ये सारे चैलेंजेस को आपको फेस करना पड़ता है, कंसिस्टेंसी के साथ इस अप्रोच को लेके चलना पड़ता है और अपना हंड्रेड एंड टेन परसेंट हमें देना चाहिए और ताकि जाके हम चीज़ें देखें। और अल्हम्दुलिल्लाह इस पूरी जर्नी में सेवन डेकेड्स की जो जर्नी है, there have been a lot of successes as well, और उन्हीं सक्सेसेस को हम याद रखते हैं जब हमारे ऊपर टफ टाइम होता है। तो।
Thank you so much, best of luck and keep it up. Thank you so much. नाज़रीन, सलमान ताहिर की गुफ्तगू आपके सामने। आ, कोशिश करेंगे कि फ्यूचर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो सलमान से न्यू वेंचर्स और सेल्स के सिलसिले में आ, हम शेयर करेंगे और आपके पास पहुंचाएंगे। इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफ़िज़।